Hello friends, मैं rajesh gora एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं Rj career point की ऑनलाइन nursing classes के अंदर। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि रेगुलर आपके पास वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। So good afternoon all of you student. एक बार आप वीडियो को शेयर कर दें अपने फेसबुक पे या व्हाट्सएप पे ताकि सभी स्टूडेंट लाइव आ जाएं। आज अपना टॉपिक है Neural Tube Defect. तो पीडीए की आपकी रेगुलर क्लासेज यहाँ से करवा रहे हैं हम, और जो जनरल पीडीए है वो मैंने आपको लगभग कंप्लीट करवा दी है। अब अपन सिस्टम के अकॉर्डिंग हर एक डिजीज पोर्शन को स्टडी करते रहेंगे। तो हमने स्टार्ट किया इसके अंदर नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम में कल हमने एक डिजीज कंडीशन पढ़ ली थी, उसमें हाइड्रोसेफेलस के बारे में हमने पढ़ा था। अगर किसी स्टूडेंट ने क्लास नहीं देखी तो आप वो क्लास आप जरूर देखें, ठीक है। प्लेलिस्ट के अंदर हमने सारी क्लासेस सिस्टमेटिक अरेंज कर रखी है, तो उन क्लासेस को आप रेगुलर अटेंड करते रहें, क्योंकि अभी एग्जाम से दूर हैं तो आप अपनी जो बेसिक से स्टडी है वो स्टार्ट कर दीजिए। सो गुड आफ्टरनून स्टूडेंट, एक बार आप शेयर कर दें और क्लास को आप लाइक भी कर दें। फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Neural Tube Defect. तो क्या होता है Neural Tube Defect, क्यों होता है, इसके क्या पॉजिटिव एजेंट होते हैं, ठीक है, क्या क्या कॉम्प्लिकेशन देखने को मिल सकते हैं, इसका डायग्नोसिस क्या होगा, मैनेजमेंट कैसे करेंगे, पूरी डिजीज के ऊपर अपन स्टडी करेंगे, ठीक है। जहां से इसके अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपको साथ साथ बताता रहूंगा। Good afternoon everyone. देखिए obg का अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। आज जो मेरी एक सेकंड क्लास होगी उसमें अपन obg के अंदर भी एक टॉपिक पढ़ेंगे। तो दूसरी जो क्लास होगी मेरी वो आज 4 बजे से होगी, मतलब रेगुलर जो टाइम रहता है मेरी क्लासेस का 4 बजे का, तो वो फिक्स है टाइम। उस टाइम अपन obg के अंदर स्टडी करेंगे आज ऑब्स्टेट्रिकल मेडिकेशंस के बारे में। तो 5 या 6 क्लासें आपकी बाकी हैं obg के अंदर, और उसके अलावा भी अगर आपको कोई टॉपिक है जो आपको पढ़ना है obg के अंदर तो आप मुझे कमेंट के अंदर बता सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो के कमेंट के अंदर आप बता देना कि obg के अंदर आपको कौन कौन से टॉपिक और पढ़ने हैं, ठीक है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Neural Tube Defect. तो देखिए सबसे पहले सिंपली आपको देखिए जो टॉपिक है हमारा उसके ऊपर पता होना चाहिए कि न्यूरल ट्यूब क्या होती है, इसके अंदर डिफेक्ट कहाँ देखने को मिलता है और डिफेक्ट के कारण हमें कौन कौन सी एबनॉर्मलिटी एक न्यूबॉर्न के अंदर हमें देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए what is the neural tube. Neural tube क्या होती है? सिंपली अपन बात करें तो न्यूरल ट्यूब क्या है? Neural tube is a embryonic precursor of embryonic precursor of central nervous system. समझ में आ गया सभी को कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम का जो एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर प्रीकर्सर होता है, ठीक है, मतलब अपन बात करें प्रीकर्सर का मतलब क्या होता है कि इन फ्यूचर जाके वो क्या करेगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का फॉर्मेशन करेगा, मतलब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का फॉर्मेशन होगा किससे, न्यूरल ट्यूब से। तो उसका क्या है, ये प्रीकर्सर एजेंट होता है। जैसे अपन रॉ मटेरियल की बात करते हैं, ठीक है, रॉ मटेरियल से फिर अपन जैसे पक्का माल तैयार करते हैं, उसी प्रकार एक सिंपल लैंग्वेज के अंदर आप बात करें तो क्या एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम का प्रीकर्सर होता है क्या, न्यूरल ट्यूब एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर। अपन बात करें तो 3 to 4 week, ठीक है, अप्रोक्सीमेट 28 डेज तक, कंसेप्शन से लेकर लास्ट अप टू 28 डेज, मतलब 4 वीक तक क्या होता है, न्यूरल ट्यूब कंप्लीट फॉर्म होके वो क्लोज हो जाती है। अगर उसके क्लोजिंग के अंदर कोई डिफेक्ट होता है तो हमें क्या होता है, एबनॉर्मलिटी देखने को मिलती है। अच्छे से समझना इस टॉपिक को, क्योंकि कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि न्यूरल ट्यूब क्या होती है, इसमें कहाँ डिफेक्ट होता है, कब इसका फॉर्मेशन होता है, कैसे क्लोज होती है, और जो डिफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं वो न्यूरल ट्यूब के कौन से पार्ट में हमें देखने को मिलते हैं, जिसके कारण बेबी के अंदर Spina Bifida, Occulta cystica, anencephaly, ये सारे डिजीज हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझना क्या है, एक न्यूरल ट्यूब क्या है, एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर एक ट्यूब का फॉर्मेशन होता है। सिंपली अपन बात करें जैसे मान लो ये ट्यूब है, ठीक है, तो इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है एंटीरियर पार्ट, एक होता है पोस्टीरियर पार्ट। तो इसका फॉर्मेशन होता है और ये क्या होती है, क्लोज हो जाती है। क्लोज कब होती है, 3 to 4 week. अगर आपको डेज के अंदर पूछे तो आप बता देना 28 डेज तक, 28 दिन फ्रॉम कंसेप्शन, कंसेप्शन से लेकर 4 वीक तक, फ्रॉम कंसेप्शन टू 28 डेज पे क्या हो जाती है, न्यूरल ट्यूब क्लोज हो जाती है, ठीक है। अब क्लोज होने के बाद में ये क्या करेगी, इन फर्दर किसका फॉर्मेशन करेगी, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का, सीएनएस का फॉर्मेशन करती है, मतलब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का फॉर्मेशन करती है न्यूरल ट्यूब, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, कई बार डिफेक्ट देखने को मिलता है। डिफेक्ट कहां हो सकता है, दो पार्ट इसके, एक हो सकता है एंटीरियर पार्ट के अंदर, या तो कहां होगा एंटीरियर पार्ट के अंदर डिफेक्ट हो सकता है, या फिर हो सकता है पोस्टीरियर पार्ट के अंदर डिफेक्ट हो सकता है। अगर एंटीरियर पार्ट में डिफेक्ट होता है तो हमें कंडीशन देखने को मिलेगी क्या, एनेंसेफेली। क्या कंडीशन देखने को मिलेगी, anencephaly. Anterior part of neural tube defect. अगर Neural Tube Defect के एंटीरियर पार्ट में हमें कोई एबनॉर्मलिटी देखने को मिलेगी तो कंडीशन क्या आएगी, एनेंसेफेली। एनेंसेफेली, ठीक है। अब एनेंसेफेली क्या होता है? एनेंसेफेली एक कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है, absent of vault, vault absent होता है। देखिए एनेंसेफेली में क्या होता है, एब्सेंट ऑफ वॉल्ट। हर एक चीज को आप अच्छे से समझते जाना, क्योंकि कई बार क्या होता है कुछ माइनर चीजें हैं जो अपन अगर सही ढंग से अगर आप नहीं समझोगे इस चीज को तो वो आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के अंदर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो हर एक चीज को मैं आपको सिंपल फॉर्म के अंदर बता रहा हूं कि न्यूरल ट्यूब क्या होती है, कहाँ बनती है, कब इसका फॉर्मेशन होता है, कहाँ इसके अंदर डिफेक्ट होता है, ठीक है, और इन फ्यूचर जाके वो सेंट्रल सिस्टम का फॉर्मेशन करती है। अब देखिए मैंने आपको बता दिया कि ये क्या होती है, फॉर्म होती है और 28 डेज पे क्या होती है, क्लोज हो जाती है। न्यूरल ट्यूब 28 डेज पे, कंसेप्शन से लेकर 28 डेज तक क्या होती है, फॉर्म होके क्लोज हो जाती है। अगर इसका कोई पार्ट या तो एंटीरियर हो सकता है या पोस्टीरियर होता है, दोनों में से अगर कोई सा पार्ट अगर क्लोज नहीं होता है तो हमें डिफेक्ट देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हमने बात की कि अगर एंटीरियर पार्ट अगर क्लोज नहीं हुआ, anterior part of neural tube defect, ठीक है, तो वहां पे कंडीशन क्या होगी, एनेंसेफेली। एनेंसेफेली में क्या होता है, एब्सेंट ऑफ वॉल्ट। अब यहां से देखिए वॉल्ट क्या होता है, वॉल्ट किस किस से मिलकर बना होता है, इसके अंदर देखिए दो होती है अपनी फ्रंटल बोन, दो क्या होती है, फ्रंटल बोन, दो होती है पैराइटल बोन, दो होती है पैराइटल बोन, एक होती है ऑक्सीपिटल बोन, और नेक्स्ट है upper border of temporal bone. ये सारी मिलकर क्या बनाती है, वॉल्ट का फॉर्मेशन करती है, ठीक है। वॉल्ट किस किस से मिलकर बना होता है, दो होती है फ्रंटल बोन, दो पैराइटल बोन, एक ऑक्सीपिटल बोन और upper border of temporal bone मिलकर क्या बनाती है, वॉल्ट का फॉर्मेशन करती है। एनेंसेफेली की कंडीशन के अंदर वॉल्ट एब्सेंट होता है। और एनेंसेफेली क्यों होता है, अगर Neural Tube Defect कहां होता है, anterior part of neural tube. अगर न्यूरल ट्यूब के अंदर जो एंटीरियर पार्ट होता है वहां पर अगर डिफेक्ट है, इसका मतलब कंडीशन देखने को मिलेगी हमें कौन सी, एनेंसेफेली। और एनेंसेफेली में वॉल्ट एब्सेंट होता है, मतलब इसके अंदर जो बेबी है उसका ब्रेन और स्कल क्या होते हैं, दोनों डेवलप नहीं हो पाते। ऐसे बेबी क्या होते हैं, बहुत रेयर कंडीशन के अंदर लिविंग कंडीशन में रह पाते हैं या फिर कुछ घंटों के बाद में क्या होते हैं, उनकी डेड हो जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं अपन, ये तो बात हो गई एंटीरियर पार्ट की। नेक्स्ट देखिए अगर पोस्टीरियर पार्ट में डिफेक्ट है, ठीक है, क्या है, पोस्टीरियर पार्ट के अंदर क्या है, डिफेक्ट है। न्यूरल ट्यूब के पोस्टीरियर पार्ट में अगर डिफेक्ट है तो हमें कंडीशन क्या देखने को मिलेगी, Spina bifida. Spina bifida.
समझ लीजिए इस चीज को आराम से कि स्पाइना बाइफिडा और वॉल्ट जो है उनके अंदर कैसे डिफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं। देखिए वॉल्ट जो पार्ट है वो स्कल का पार्ट होता है जो इन चार बोन से मिलकर बना होता है, दो फ्रंटल, दो पैराइटल, एक ऑक्सीपिटल और upper border of temporal bone से मिलकर जो पार्ट बनता है उसे अपन वॉल्ट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगर पोस्टीरियर पार्ट में डिफेक्ट हुआ तो क्या कहलाएगा, स्पाइना बाइफिडा कहलाता है, ठीक है। अब स्पाइना बाइफिडा के अंदर यहां पर दो पार्ट हैं, स्पाइना बाइफिडा के अंदर दो पार्ट है। फर्स्ट है स्पाइना बाइफिडा ऑकल्टा और सेकंड है स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका, ठीक है। स्पाइना बाइफिडा ओकल्टा और स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका। सिस्टिका का मतलब क्या होगा, यहां पर एक सिस्ट का फॉर्मेशन हो रहा है, मतलब एक आउट पाउचिंग बन रही है, ठीक है। और उसके अंदर क्या होता है फिर, या तो मेनिंजेस या फिर स्पाइनल कॉर्ड क्या होती है, प्रोट्रूजन हो जाती है। और इसके डिपेंड के अकॉर्डिंग अपन इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। First is the meningocele, meningocele और सेकंड है माइलो मेनिंजोसील, माइलो मेनिंजोसील। समझ में आ गया इसका जो डिफरेंशिएशन है कि कैसे इसको हमने दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया है, ठीक है, कहां कहां पर एबनॉर्मलिटी आपको देखने को मिल रही है, तो सभी को समझ में आ गया। पहला हमने बात किया एनेंसेफेली, दूसरा हमने बात किया पोस्टीरियर पार्ट में डिफेक्ट होने पर क्या कहलाएगा, स्पाइना बाइफिडा कहलाता है। और बाइफिडा को हमने दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया, पहला है स्पाइना बाइफिडा ओकल्टा और दूसरा है स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका। सिस्टिका का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर एक आउट पाउचिंग या एक सिस्ट का फॉर्मेशन होता है लंबोसेक्रल रीजन के ऊपर, ठीक है। ये नॉर्मल स्पाइनल कॉर्ड है वो सीधी होती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, एक सिस्ट का फॉर्मेशन मतलब आउट पाउचिंग का फॉर्मेशन हो गया। और इस आउट पाउचिंग के अंदर क्या होता है, कई बार या तो मेनिंजेस इन्वॉल्व होती है और या अगर इसके अंदर मेनिंजेस और स्पाइनल कॉर्ड दोनों इन्वॉल्व होती है, इसको बोलते हैं अपन माइलोमेनिंजोसील। ये तो बात होगी इसकी टाइप्स की। अब अपन बात करते हैं इसके कॉजेटिव एजेंट या इसका एटियोलॉजिकल फैक्टर क्या होता है। अब देखिए कॉजेज की बात करें अपन, कॉजेज की बात करते हैं तो देखिए इसके अंदर सबसे पहले अपन बात करेंगे कॉजेज के अंदर <coughs> सॉरी, पहला है deficiency of zinc and folic acid. Zinc और फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी के कारण कंडीशन देखने को मिल सकती है हमें स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका, ठीक है। अब यहां पर देखिए अपन बात करें कि जिंक और फोलिक एसिड में ऐसा क्या है जिसकी डेफिशिएंसी से हमें ये एबनॉर्मलिटी देखने को मिल सकती है। तो ध्यान रखना जिंक एंड फोलिक एसिड जो होता है, जिंक और फोलिक एसिड क्या होता है, help in In maturation, formation and functioning of DNA। DNA के मैच्योरेशन में, उसके फंक्शनिंग में और उसके फॉर्मेशन के अंदर हेल्प करती है कौन? जिंक एंड फॉलिक एसिड, ठीक है। तो इसके प्रिवेंशन के लिए अपन क्या करेंगे, इसको प्रिवेंट करने के लिए अपन क्या करेंगे, फॉलिक एसिड टैबलेट स्टार्ट करते हैं, फॉलिक एसिड स्टार्ट करते हैं, ठीक है, इन टैबलेट फॉर्म। कब? Before 1 month of conception, before 1 month of conception. Conception से 1 मंथ पहले अपन क्या करेंगे, फॉलिक एसिड स्टार्ट कर देंगे। कितना? 400 माइक्रोग्राम, ठीक है, per day. 400 microgram per day के अकॉर्डिंग अपन क्या करते हैं, फॉलिक एसिड स्टार्ट करते हैं, जिससे क्या होता है इन फ्यूचर जाके जो इसका रिस्क फैक्टर है, ठीक है, Spina Bifida का Neural Tube Defect का जो रिस्क फैक्टर है वो डिक्रीज हो जाता है। समझ में आ गया सभी को? ये तो हो गया अपना पहला causative agent, deficiency of zinc and folic acid. Second अपन बात करते हैं यहां पर क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी। कुछ क्रोमोसोमल एबनॉर्मल होते हैं जिसके कारण भी हमें एबनॉर्मलिटी देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट हम बात करें मैटरनल इन्फेक्शन। मैटरनल इन्फेक्शन सभी को पता है, जो मैटरनल इन्फेक्शन होता है मतलब टॉर्च का, ठीक है। मोस्ट कॉमन कौन सा इन्फेक्शन देखने को मिलता है हमें? टॉर्च, ठीक है। Next, teratogenic effect of drug, teratogenic drug. अब इसके अंदर मोस्ट कॉमन दो ड्रग आती हैं। First is the valproic acid, first is valproic acid and second is anti convulsant action में काम में लेते हैं या सीजर की कंडीशन में काम में लेते हैं। लेकिन इनका जो टेराटोजेनिक इफेक्ट होता है, वो क्या होता है, बेबी के ऊपर Neural Tube Defect कोज कर सकता है, ठीक है। देखिए फोलिक एसिड और जिंक रिलेटेड कैसे होता है न्यूरल ट्यूब से, क्योंकि न्यूरल ट्यूब जब एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर डेवलपमेंट हो रहा है तो उसके अंदर जो सबसे जो मेन रोल होता है वो डीएनए का होता है, ठीक है। और डीएनए के मैच्योरेशन में, फंक्शनिंग में और उसके फॉर्मेशन के अंदर हेल्प करता है जिंक और फॉलिक एसिड, ठीक है। ये तो बात होगी इसकी कॉजेज की कि कैसे अफेक्ट करता है मैटरनल इन्फेक्शन, क्रोमोसोम एबनॉर्मलिटी और टेराटोजेनिक इफेक्ट। नेक्स्ट अपन यहां से बात करते हैं इसके टाइप्स के बारे में। जो मैंने भी आपको टाइप्स बताए तो अपन एक एक टाइप को अपन डिटेल से स्टडी करते हैं। सबसे पहले देखिए टाइप्स की बात करें, Spina bifida के टाइप्स, सबसे पहला है spina bifida occulta, spina bifida occulta. अब देखिए Spina Bifida Occulta और सिस्टिका में जो मेन डिफरेंस है, यहां पे देखिए ओकल्टा के अंदर ना तो मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट होता है और ना ही स्पाइनल कॉर्ड का इन्वॉल्वमेंट होता है। यहां पर क्या होता है, ओपनिंग प्रेजेंट क्या रहती है, सिर्फ एक opening present at posterior vertebral arch. जो पोस्टीरियर वर्टिब्रल आर्च होती है वहां पर एक ओपनिंग प्रेजेंट होती है, mostly at lumbosacral region, mostly at lumbosacral region के ऊपर क्या होता है, एक ओपनिंग प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर स्किन is intact, skin क्या रहती है, इंटैक्ट रहती है, ठीक है, कोई क्रैक नहीं रहती स्किन वहां पे। No involve of meninges and spinal cord. Spinal cord और मेनिंजेस का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। अगर स्पाइनल कॉर्ड और मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा तो यहां पर हमें कोई भी न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। Absent neurological defect, neurological defect भी हमें देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि अगर स्पाइनल कॉर्ड और मेनिंजेस इन्वॉल्व नहीं हो रही है, सिर्फ एक ओपनिंग का फॉर्मेशन हो रहा है, तो वहां पर हमें कोई भी न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट की कंडीशन देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। समझ में आ रहा है सभी को? ये तो बात हो गई Spina Bifida Occulta. नेक्स्ट अपन बात करते हैं टाइप सेकंड। टाइप सेकंड कौन सा है? Spina bifida cystica, spina bifida cystica. अब इसके अंदर देखिए इसको सिस्टिक क्यों बोला हमने, क्योंकि इसमें क्या होता है, सिस्ट का फॉर्मेशन होता है। सिस्ट का मतलब क्या होता है, एक आउट पाउचिंग, जिसके अंदर क्या होगा, कभी तो मेनिंजेस या फिर मेनिंजेस या स्पाइनल कॉर्ड दोनों का क्या होता है, प्रोट्रूजन होता है, ठीक है। सिस्ट, इसके अंदर सिस्ट का फॉर्मेशन होता है। अब इसके दो सब टाइप हैं, depending upon the involvement of meninges and spinal cord, it will categorize in two types. Okay, next देखिए फर्स्ट इसमें कौन सा है, पहला है मेनिंजोसील, मेनिंजोसील, ठीक है। नाम में आपको पता चल रहा है किसका इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, केवल मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट होगा यहां पर, किसका, केवल मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट होता है। तो ध्यान रखना है इसके अंदर protrusion Of meninges, protrusion of meninges in cyst with CSF, जिसमें क्या है, मेनिंजेस प्लस CSF क्या आता है, फिल रहता है। एक सिस्ट का फॉर्मेशन होगा। अगर आपको डायग्राम से मैं आपको बताऊं, जैसे मान लो जनरली जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, यहां पर देखिए, यहां पर क्या होगा, जो वर्टिब्रल कॉलम होगी वहां पर हमें एक आउट पाउचिंग दिखाई देगी, ठीक है। अब नेक्स्ट इसके अंदर देखिए आप, जो स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है, वो तो क्या रहती है, इंटैक्ट रहती है, मतलब उसका इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। बट यहां पर जो मेनिंजेस है वो क्या रहती है, इन्वॉल्व रहती है, ठीक है। इसके कवरिंग पे जो स्पाइनल कॉर्ड की कवरिंग रहती है मेनिंजेस की, उसका क्या होता है, इस आउट पाउचिंग के अंदर प्रोट्रूजन हो जाता है, ठीक है। आउट पाउचिंग के अंदर क्या आता है, प्रोट्रूजन हो जाता है मेनिंजेस का। तो ऐसे अगर आपको डायग्राम देके पूछे तो आप इसको देखकर बता सकते हो कि मेनिंजोसील है या माइलो मेनिंजोसील है, ठीक है। देखिए ब्रेस्ट फीडिंग का जो रिमेनिंग पोर्शन है वो भी आपको करवा दूंगा, ठीक है, अभी नहीं हुआ वो। सभी को दिखाई दे रहा है डायग्राम के अंदर। ये जो मैंने आपको बताए हैं ये ग्रीन कलर में, ये क्या है, मेनिंजेस यहां पर शो कर रहा हूं, ठीक है। मेनिंजेस जो है उनका इन्वॉल्वमेंट होगा इस आउट पाउचिंग के अंदर, जबकि जो स्पाइनल कॉर्ड आपको रेड कलर में जो दिखाई दे रही है वो स्पाइनल कॉर्ड मैंने आपको बनाई है यहाँ पे। तो स्पाइनल कॉर्ड क्या रहती है, इंटैक्ट रहती है, इसका इन्वॉल्वमेंट नहीं होता किसमें, मेनिंजोसील के अंदर। अब इसको क्या बोलेंगे अपन, स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका के अंदर क्या है, मेनिंजोसील। और अगर अपन बात करें जो स्पाइना बाइफिडा ओकल्टा है उसमें क्या था, सिर्फ एक आउट पाउचिंग का फॉर्मेशन हो रहा था और स्पाइनल कॉर्ड और मेनिंजेस क्या थी, not involve. अगर ऐसा डायग्राम आपको देखने को मिले, इसका मतलब क्या है, ये स्पाइना बाइफिडा ओकल्टा की कंडीशन है, ठीक है। यहां पर आप क्या हो रहा है, जो मेनिंजेस है उनका इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। समझ में आ गया सभी को। अब नेक्स्ट यहां पर देखिए, अभी आपको डायग्राम आपको दोबारा बता दूंगा लास्ट के तीनों को एक साथ कंपेयर करके। ये तो बात हुई किसकी, कि इसके अंदर प्रोट्रूजन हो रहा है। अब प्रोट्रूजन अगर होता है यहां पर किसका हो रहा है, केवल मेनिंजेस का प्रोट्रूजन हो रहा है, तो यहां पर क्या होगा, no neurological defect. Neurological defect इसके अंदर भी एब्सेंट रहता है। न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट एब्सेंट होगा क्योंकि अगर स्पाइनल कॉर्ड या स्पाइनल नर्व का इन्वॉल्वमेंट होता, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड या स्पाइनल नर्व का इन्वॉल्वमेंट होता तो यहां पर हमें न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट देखने को मिलता, बट यहां पर सिर्फ मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट ही है, तो इसलिए यहां पर जो न्यूरोलॉजिकल इफेक्ट है वो एब्सेंट होगा। मतलब यहां पर क्या हो गया, spinal cord and Nerve not involve, involve नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया सभी को। ये बात हुई किसकी, मेनिंजोसील की। नेक्स्ट देखिए सेकंड पार्ट किसका, स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका का, माइलोमेनिंजोसील, माइलोमेनिंजोसील। अब इसके अंदर आपको नाम में समझना है कि यहां पर नर्व और मेनिंजेस दोनों का क्या है, इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। तो यहां पर क्या होगा, protrusion of meninges and spinal cord, spinal cord, spinal nerves in cyst. तो सिस्ट के अंदर स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल नर्व और मेनिंजेस का क्या होता है, इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर क्या होगा, अगर इन्वॉल्वमेंट हो गया नर्व्स का तो यहां पर न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट देखने को मिलेंगे, neurological defect present, neurological defect क्या होंगे, प्रेजेंट। और जो न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट हैं वो क्या होंगे, depend upon the involvement of nerves, involvement of nerves, कि कौन सी स्पाइनल नर्व इन्वॉल्व हो रही है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। कई बार क्या होता है, लोअर एक्सट्रीमिटीज के अंदर क्या होता है, पैरालिसिस कंडीशन हो जाती है, या ब्लेडर या बॉल मूवमेंट एब्सेंट हो जाते हैं, या फिर जॉइंट डिफॉर्मिटी हमें देखने को मिल सकती है। ये डिपेंड करता है किसके ऊपर, कि कौन सी नर्व इन्वॉल्व हो रही है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करिए, इसके टाइप्स हो गए। अब टाइप्स के बाद अपन बात करते हैं इसके साइन सिम्टम्स की, Sign and symptoms, sign symptoms की बात करते हैं। क्वेश्चन भी आपके करवा देंगे, don't worry. एक बार अपन थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट को कंप्लीट करवा दें, हाफ पार्ट जब इसका हो जाएगा उसके बाद में आपको एक साथ क्वेश्चन भी आपको उनके करवा देंगे। एक बार सभी आप वीडियो को लाइक कर दो भैया, 134 स्टूडेंट है लाइव, एक बार आप सभी वीडियो को लाइक कर दो। और मेरी जो नेक्स्ट क्लास होगी आज की वो 4 बजे होगी, ध्यान रखना फिक्स टाइम जो है वो 4 बजे का है। ये मैंने आपको एक्स्ट्रा 2 क्लासें करवाई हैं, इसलिए एक क्लास आपको जल्दी अरेंज करनी पड़ी मुझे। तो नेक्स्ट क्लास 4 बजे होगी, उसके अंदर अपन obg का टॉपिक पढ़ेंगे आज। अब देखिए साइन सिम्टम्स के अंदर flaccid paralysis of lower extremities, lower एक्सट्रीमिटीज, लोअर एक्सट्रीमिटीज के अंदर पैरालिसिस हो सकता है, ब्लेडर एंड बॉवल डिसफंक्शन हो सकता है, ठीक है, ब्लेडर एंड बॉवल डिसफंक्शन हो सकता है, या इसके कारण कई बार हाइड्रोसेफेलस की कंडीशन भी देखने को मिल सकती है, ठीक है, सॉरी। नेक्स्ट इसके अलावा जॉइंट डिफॉर्मिटी कंडीशन भी हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि डेवलपमेंट स्टेज के अंदर ही अगर Neural Tube Defect होता है, आपको पता है जब डेवलपमेंट स्टेज होगी उस टाइम में क्या होगा, Neural Tube Defect देखने को मिल सकता है, तो उसके कारण जॉइंट डिफॉर्मिटी भी कंडीशन देखने को मिल सकती है, ठीक है, सॉरी। नेक्स्ट अपन यहां से बात करते हैं इसके डायग्नोसिस के बारे में, ठीक है, कि इसका डायग्नोसिस कैसे करेंगे। डायग्नोसिस, अब डायग्नोसिस देखिए, अगर अपन एंटीनेटल की बात करें, ठीक है, ड्यूरिंग the gestational period, तो इसका जो डायग्नोसिस अपन कैसे करते हैं, by measure the maternal serum alpha fetoprotein, ठीक है, मैटरनल सीरम अल्फा फीटोप्रोटीन, तो अल्फा फीटोप्रोटीन के लेवल को अपन चेक करते हैं, ठीक है, जिसके द्वारा अपन चेक कर सकते हैं कि इसमें Neural Tube Defect होने के चांसेस है या नहीं है। अगर अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल इंक्रीज होता है तो 85% रिस्क इंक्रीज हो जाता है Neural Tube Defect होने का, ठीक है। अपन बात करें अगर यहां पर मैटरनल सीरम अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल अगर इंक्रीज होगा तो वहां पर चांसेस बढ़ जाते हैं किसके, Neural Tube Defect होने के। तो लेवल कितना होता है, कब चेक करते हैं, ये चीज देख लीजिए। जो मैटरनल सीरम अल्फा फीटोप्रोटीन है वो कहां से आती है, मदर के अंदर कहां से आएगी, बेबी के द्वारा। तो सबसे पहले ध्यान रखना आप, जो बेबी है मतलब फीटस है, ठीक है, फीटस जो है उसका यॉक सैक, फीटस के यॉक सैक एंड लीवर क्या करता है, सीक्रेट करता है। फीटस का यॉक सैक एंड लीवर क्या करता है, अल्फा फीटोप्रोटीन सीक्रेट करता है। और अल्फा फीटोप्रोटीन का जो लेवल है, लेवल की अगर बात करें तो कितना होता है, मैक्सिमम 2.5 मीडियन ऑफ मॉल, ठीक है। ये होता है किसका, अल्फा फीटोप्रोटीन का मैक्सिमम लेवल होता है। अब देखिए इसके अंदर कई बार कंफ्यूज होते हैं, इसका लेवल डिफरेंट डिफरेंट होता है। अगर अपन बात करें फीटस सीरम के अंदर, फीटस सीरम और मैटरनल सीरम दोनों के अंदर इसका लेवल अलग अलग टाइम पे इंक्रीज होता है। सबसे पहले अगर अपन बात करेंगे कि फीटस के अंदर इसका मैक्सिमम लेवल कब होता है, तो फीटस के अंदर इसका जो मैक्सिमम लेवल होता है वो हमें देखने को मिलता है 13 टू 18 वीक पर। 13 से 18 वीक पर फीटस के अंदर अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल हाईएस्ट देखने को मिलता है। अगर अपन बात करें मदर में, ठीक है, मदर के अंदर जो अल्फा फीटोप्रोटीन है उसका लेवल मैक्सिमम कब होगा? मैक्सिमम होता है 32 वीक पर। मैक्सिमम का मतलब क्या हो गया? 2.5, ठीक है, मल्टीपल ऑफ मीडियन। MOM जो है इसको अपन, इसकी यूनिट है मल्टीपल ऑफ मीडियन, ठीक है। 2.5 मल्टीपल ऑफ मीडियन क्या आता है? हाईएस्ट लेवल होता है, इससे ज्यादा नहीं होता चाहे कोई सा ही वीक हो। लेकिन बेबी के अंदर ये लेवल होता है 13 से 18 वीक पर और मदर के अंदर ये लेवल होता है 32 वीक पर। अब अपन चेक करते हैं अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल इन मदर। मदर के अंदर अपन कब चेक करेंगे? मैटरनल सीरम हमने कलेक्ट किया तो हमने इसको डायग्नोसिस किया कब? 15 टू 18 वीक पर। 15 टू 18 वीक पर। अगर 15 से 18 वीक पर मैटरनल सीरम अल्फा फीटोप्रोटीन का level more than, if maternal serum alpha fetoprotein level more than 2.5 multiple of median से ज्यादा है, अगर मैटरनल सीरम अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल 2.5 मल्टीपल ऑफ मीडियन से ज्यादा है, so that it will be indicate the chance of neural tube defect. ये क्या इंडिकेट करेगा? Chance of neural tube defect, indicate the chance of neural tube defect. तो ऐसे अपन इसका डायग्नोसिस कर सकते हैं ड्यूरिंग the gestational period. मतलब अगर ये लेवल इंक्रीज रहेगा तो increase 85% risk of neural tube defect, 85% risk factor बढ़ जाते हैं, ठीक है। ये तो हो गया फर्स्ट डायग्नोसिस। इसके अलावा अपन क्या कर सकते हैं? फिजिकल असेसमेंट के द्वारा भी अपन चेक कर सकते हैं, ठीक है। आफ्टर बर्थ अगर फिजिकल असेसमेंट अपन करते हैं तो उसके अंदर भी हमें देखने को मिल जाएगा कि इसके अंदर क्या है, Neural Tube Defect की कंडीशन देखने को मिल रही है, ठीक है। ये तो बात होगी इसके डायग्नोसिस की, ईटियोलॉजिकल फैक्टर की, टाइप्स की। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसका मैनेजमेंट अपन कैसे करेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर अपन इसको या तो प्रिवेंट कर सकते हैं या फिर इसका मैनेजमेंट हमें करना होगा।
तो प्रिवेंशन के लिए तो मैंने आपको बता दिया कि just before 1 month of conception अपन क्या स्टार्ट कर देते हैं, फोलिक एसिड की टेबलेट स्टार्ट करेंगे। कितना, 400 माइक्रोग्राम फोलिक एसिड स्टार्ट करते हैं, ठीक है, just before 1 month of conception. Next अपन इसका मैनेजमेंट कैसे करते हैं। अब देखिए मैनेजमेंट करने के लिए भी उसके दो क्राइटेरिया हैं। आफ्टर बर्थ अगर if CSF is leakage, अगर CSF leak हो रहा है, ठीक है, तो सर्जरी करते हैं अपन, ठीक है, surgery within 24 hours. After birth की बात करें, जन्म के जस्ट 24 घंटे के अंदर अपन क्या करते हैं, इसको सर्जरी परफॉर्म करते हैं। If CSF not leak, तो अपन जो सर्जरी करते हैं कब करते हैं, आफ्टर 48 आवर्स, ठीक है, 48 घंटे में अपन क्या करते हैं, इसकी सर्जरी परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अच्छा, यूट्राइन प्रोलैप्स और इनर्शिया छोटी छोटी टॉपिक है भाई, ये पढ़ा देंगे आपको, ठीक है। देखिए क्लासेस का शेड्यूल ऐसा है कि डेली फिक्स होती है, मेरी क्लास होगी वो 4 बजे से होती है और विक्रम सर की 8 बजे से, लेकिन अभी जैसे कभी एक्स्ट्रा क्लास हम देनी होती है, ठीक है, तो हम उसका शेड्यूल प्री शेड्यूल डाल देते हैं। आज की क्लास का शेड्यूल हमने 1 घंटे पहले डाल दिया था, ठीक है। अगर जिस दिन मेरी जैसे 2 क्लासें होती है तो उसका शेड्यूल हम डाल देते हैं पहले, ठीक है। ये तो बात हुई इसके मैनेजमेंट की रिलेटेड, ठीक है। तो अपन अगर CSF leakage हो रहा है तो उसमें अंदर अपन 24 आवर पहले अपन क्या करते हैं, सर्जरी कर देते हैं। अगर CSF leakage नहीं हो रहा है तो अपन 48 आवर के बाद उसकी सर्जरी परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट देखिए इसका नर्सिंग मैनेजमेंट, नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी इसके अंदर, तो क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है आपको, नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी। इसके अंदर देखिए नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी में क्या करेंगे, सबसे पहला अपना है पोजीशन। तो बेबी को अपन पोजीशन कौन से देते हैं, one is the prone and second is the lateral. Prone and lateral position, ठीक है। देखिए इसमें एमनियोसेंथेसिस नहीं करते अपन, इसमें अपन मैटरनल सीरम के अंदर जो अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल है वो चेक कर रहे हैं, ठीक है। एमनियोसेंथेसिस अगर अपने को करना होता है तो अपन जब उस टाइम फीटस का अपन चेक करते हैं उस टाइम में करते हैं, ठीक है। इनफर्टिलिटी पे क्लास ले लेंगे आपकी, जो भी टॉपिक है आप इस कमेंट बॉक्स में डाल देना, ठीक है। अभी लाइव चैटिंग में तो मैं आपको नहीं देख पाऊंगा उस चीजों को, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर डाल देना कि जो जो obg के टॉपिक बचे हुए हैं।
वोल्ट मैंने आपको बता दिया ना कि दो फ्रंटल बोन, दो पेराइटल बोन, एक ऑक्सीपिटल बोन और अपर बॉर्डर ऑफ जो टेम्पोरल बोन होती है, वो सारे मिलकर क्या बनाते हैं, वोल्ट का फॉर्मेशन करते हैं। पोजीशन देखिए, prone position and lateral position, ये आपको क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। तो इसके अंदर जो फर्स्ट प्रायोरिटी होगी वो कौन सी है, prone position. First priority is the prone position. अगर बेबी है किससे, Neural Tube Defect से रिलेटेड, तो उसका अपन पोजीशन कौन सी देंगे, प्रोन पोजीशन। उसके बाद में अगर ये ऑप्शन में नहीं हो तो आप लेटरल पोजीशन भी कर सकते हो, ठीक है। एनएचएम की क्लास से देखिए थ्योरी सारी सेम है, जिस दिन डेट डिक्लेयर हो जाएगी उसके बाद अपन 10 से 15 दिन के अंदर कंप्लीट आपका सिलेबस करवा देंगे, ठीक है। बर्न की क्लास भी नहीं करवाई, ठीक है, बर्न करवाएंगे। अभी तो वैसे सिलेबस तो बहुत बचा हो भाई, टॉपिक्स तो बहुत हैं। मैंने आपको जैसे obg रिलेटेड पूछा है कि obg के अंदर जो जो टॉपिक है उनके बारे में, ठीक है। देखिए अगर एक्स्ट्रा क्लास लगेगी तो 1 बजे ही रखेंगे, it's not confirm कि 1 बजे ही होगी, लेकिन जब भी होती है उससे 1 घंटे पहले आपका शेड्यूल मिल जाएगा, ठीक है। इस वीक के अंदर दिक्कत है, नेक्स्ट वीक में आपकी जो 2 क्लास है उनका फिक्स टाइम बता देंगे आपको, ठीक है। हाँ, अपन बात कर रहे थे किसकी, नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटीज। तो पोजीशन हो गई फर्स्ट, पहले क्या देते अपन, प्रोन पोजीशन। अगर ये ऑप्शन के अंदर नहीं हो आपको एग्जाम में तो आप सेकंड ऑप्शन कर सकते हो लेटरल पोजीशन, ठीक है। अब लेटरल पोजीशन या प्रोन पोजीशन अपन क्यों देते हैं, to prevent the tension on the sac, to prevent tension on sac. जो लंबोसेक्रल रीजन के ऊपर जो सेक बना हुआ है जिसके अंदर प्रोट्रूजन है मेनिंजेस का और स्पाइनल कॉर्ड का, उसके ऊपर कोई प्रेशर ना हो, ठीक है। टू प्रिवेंट the pressure या टेंशन ऑन the सेक, ठीक है। सेक के ऊपर कोई प्रेशर और कोई टेंशन नहीं अपने को देखने को नहीं मिले। अगर वहां पर प्रेशर अगर अराइज होता है तो क्या होगा, स्किन जो इंटैक्ट है वो क्रैक्ड हो जाएगी वहां से और सीएसएफ लीकेज होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर एक बार सीएसएफ लीकेज होना स्टार्ट हो गया तो वहां पर हमें और भी कई एबनॉर्मलिटी कंडीशन देखने को मिल सकती है, ठीक है। हाइपरएमेसिस ग्रेविडेरम, देखिए आप कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं बता रहा हूं आपको लाइव, यहाँ पर आप कमेंट मत करो इस चीज का कि कौन कौन सा टॉपिक है, क्योंकि अभी ये तो चला जाएगा, उसके बाद में आप जब कमेंट आपके देख लूंगा तो उसमें आप डाल देना। क्लास खत्म होने के बाद में जो जो टॉपिक्स बचे हुए हैं अभी obg के अंदर वो सारे आप लिख देना, मैं सारे क्लास आपको करवा दूंगा, ठीक है। ये बात हुई किसकी, पोजीशन की बात हो गई। अब अपन देखिए यहाँ पर अपनी जो रेस्टिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, एक तो हो गया पोजीशन, इसके अलावा अपन क्या करते हैं, जो बेबी की केयर करते हैं। अब केयर के अंदर अपन देखिए सबसे पहले अपन क्या चीज ध्यान रखेंगे, क्योंकि आपको पता है कि लंबोसेक्रल रीजन के ऊपर क्या है, ऐसे एक आर्च या एक ओपनिंग या एक सेक का फॉर्मेशन हो रखा है, तो इसकी केयर करना बहुत जरूरी है। जब तक अपन सर्जरी करते हैं तो इसकी केयर करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां पर कोई इंफेक्शन भी ना होना चाहिए, ठीक है। अगर यहां पर कोई इंफेक्शन हो गया या जो स्किन है वो ब्रेकडाउन हो गई तो यहां पर कई एबनॉर्मलिटी हमें देखने को मिल सकती है। तो इसकी केयर के लिए अपन क्या करेंगे, इस सेक को क्या करते हैं अपन, cover the sac, cover the sac with sterile moist, moist किससे करेंगे, नॉर्मल सेलाइन से, ठीक है, and non adherent, non adherent मतलब चिपकने वाला नहीं होना चाहिए, नॉन एडहेरेंट कवर या गॉज पीस, ठीक है, ठीक है। किसी भी कवर जो स्टेराइल होना चाहिए, मॉइस्ट होना चाहिए और नॉन एडहेरेंट होना चाहिए, ठीक है। ऐसे किसी भी कवर के द्वारा अपन क्या कर देते हैं, इस सैक को कवर करके रखते हैं, ठीक है। अप्लाई the antiseptic techniques, इसकी केयर के अंदर अपन को एंटीसेप्टिक टेक्निक्स का यूज करना है टू प्रिवेंट the infection, ताकि इंफेक्शन से प्रिवेंट कर सके, ठीक है। असेस फॉर इंफेक्शन, इंफेक्शन के लिए अपने को असेस करते रहना है रेगुलरली, क्योंकि अगर यहां पर इंफेक्शन हो गया, ठीक है, तो कंडीशन क्या हो सकती है, कुछ ज्यादा क्रिटिकल या ज्यादा सीवियर देखने को मिल सकती है। तो अपन इसको कवर करके रखेंगे सैक को स्टेराइल और मॉइस्ट कवर के द्वारा, ठीक है, ड्रेसिंग के द्वारा, और इसके साथ साथ इसको एंटीसेप्टिक टेक्निक्स यूज में लेंगे और इन्फेक्शन जो है उसको अपन रेगुलरली असेस करते रहेंगे, ठीक है। इसके साथ अपन एंटीबायोटिक प्रोवाइड करवाएंगे, एंटीबायोटिक क्या करेंगे, प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। ये तो बात हो गई इसकी जनरल, ठीक है। यहां से क्वेश्चन पूछ सकता है आपको, लेकिन इसके अंदर सबसे मोस्ट जो नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी आती है उस चीज का ध्यान रखना आप, क्योंकि यहां से कई बार क्वेश्चन आ सकता है। देखिए जो मोस्ट कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना है इसके अंदर, अगर बेबी के अंदर स्पाइना बाइफिडा सिस्टिका ऑकल्टा की कंडीशन है तो उसके अंदर क्या करते हैं, कॉन्ट्राइंडिकेट डायपर, ठीक है। ऐसे बेबी के लिए अपन डायपर यूज में नहीं लेते, ऐसे बेबी के लिए अपन डायपर यूज में नहीं लेते। इस चीज से रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में, तो ध्यान रखना आप, अगर बेबी को Neural Tube Defect है और स्पाइना बाइफिडा या सिस्टिका ऑकल्टा तीनों में से कोई कंडीशन है तो उस बेबी के अंदर अपन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखते हैं क्या, डायपर्स को कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखते हैं, because diaper क्या रहता है, कंटिन्यू मॉइस्ट रहता है, ठीक है। डायपर अगर मॉइस्ट रहेगा तो वहां पर इंफेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, इंफेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ स्किन क्या हो सकती है, वहां से क्रैक्ड हो सकती है। अगर स्किन क्रैक्ड होगी और इंफेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे तो कंडीशन और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेट हो सकती है, ठीक है। तो ध्यान रखना ऐसे बेबीज के अंदर अपन कॉन्ट्रा इंडिकेट रखते हैं डायपर्स को। समझ में आ गया कंप्लीट टॉपिक? तो ये आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया है Neural Tube Defect. इससे बाहर Neural Tube Defect के अंदर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। एक बार आपको दोबारा रिवाइज करवाता हूं शॉर्ट रिव्यू के अंदर 2 मिनट में। देखिए अच्छे समझना इस चीज को, Neural Tube Defect क्या होता है। सिंपली अपन बात करें कि what is the neural tube, तो न्यूरल ट्यूब क्या होती है, it is an embryonic precursor of central nervous system. Central nervous system की एम्ब्रियोनिक प्रीकर्सर होता है, मतलब इन फर्दर जाके वो क्या करेगा, सीएनएस का फॉर्मेशन करेगा, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का फॉर्मेशन होगा न्यूरल ट्यूब के द्वारा। अब इसके अंदर कोई डिफेक्ट होगा तो हमें मोस्टली चीज ध्यान में रखना है कि हमें कोई अगर डिफेक्ट होता है तो यहां पर हमें एबनॉर्मलिटी कहां देखने को मिल सकती है, या तो ब्रेन में या स्पाइनल कॉर्ड के अंदर हमें एबनॉर्मलिटी देखने को मिल सकती है। तो डिपेंड करता है कि कहां पर एबनॉर्मलिटी देखने को मिलेगी। अगर ये न्यूरल ट्यूब है आपके सामने, अगर ये न्यूरल ट्यूब है तो उसका अगर एंटीरियर पार्ट में डिफेक्ट है, अगर एंटीरियर पार्ट के अंदर डिफेक्ट है तो हमें कंडीशन देखने को मिलती है एनेंसेफेली। अगर पोस्टीरियर पार्ट में डिफेक्ट है तो कंडीशन देखने को मिलती है Spina Bifida. मतलब क्या होता है यहां पर कि न्यूरल ट्यूब का फॉर्मेशन होता है और न्यूरल ट्यूब 28 डेज पर आकर क्या होती है, क्लोज हो जाती है। इसके दोनों एंड जो है, एंटीरियर एंड और पोस्टीरियर एंड, दोनों एंड क्या होते हैं, क्लोज हो जाते हैं, ठीक है। अगर यहां पर क्लोज नहीं हो पाते, एंटीरियर पार्ट अगर क्लोज नहीं होगा तो एनेंसेफेली होगा, पोस्टीरियर पार्ट क्लोज नहीं होगा तो क्या होगा, Spina Bifida होगा। एनेंसेफेली के अंदर क्या होता है, absent of vault, vault absent होता है। और वोल्ट क्या होता है, दो फ्रंटल बोन, दो पैराइटल बोन, एक ऑक्सीपिटल बोन और अपर बॉर्डर ऑफ the जो टेम्पोरल बोन है उसका अपर बॉर्डर मिलकर क्या बनाता है, वोल्ट का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमने आपको बताया यहां पर इसके बारे में कि जो इसके टाइप्स है, ठीक है, पोस्टीरियर पार्ट, ये इसका टाइप्स मैंने आपको बताया कि एक होता है ऑकल्टा और एक होता है सिस्टिका। ये डिपेंड करता है किसके ऊपर कि इन्वॉल्वमेंट किसका हो रहा है, केवल मेनिंजेस का हो रहा है, केवल स्पाइनल कॉर्ड का हो रहा है, या दोनों का हो रहा है, या फिर किसी का नहीं हो रहा, ठीक है। इसके डिपेंड करता है इसके टाइप्स, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहां पर सुनिए आप इसके पॉजिटिव एजेंट। पॉजिटिव एजेंट के अंदर चार कॉजेज हैं। पहला है deficiency of zinc and folic acid, इसको प्रिवेंट कर सकते हैं अपन 400 माइक्रोग्राम अपन टैबलेट देंगे before 1 month of conception, ठीक है, क्योंकि ये किसके अंदर काम करता है, डीएनए के फंक्शन में, मैच्योरेशन में और फॉर्मेशन के अंदर हेल्प करता है, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है, कोई मैटरनल इंफेक्शन हो सकता है, ठीक है, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी देखने को मिल सकती है, ठीक है, या इसके अलावा अपने को टेराटोजेनिक इफेक्ट भी देखने को मिल सकता है। दो ड्रग होती है, एक होती है वेल्प्रोइक एसिड और एक होती है कार्बेजापिन, जिसके कारण हमें टेराटोजेनिक इफेक्ट देखने को मिलेगा और वो कोज कर सकता है Neural Tube Defect. नेक्स्ट के बाद हमने इसकी बात की टाइप्स के बारे में, टाइप्स आपको समझ में आ गए होंगे। ओकल्टा होता है, इसके अंदर सिर्फ एक ओपनिंग का फॉर्मेशन हो सकता है, किसके ऊपर, जो पोस्टीरियर सेक्रल आर्च होती है वहां पर क्या होता है, सेक का फॉर्मेशन होता है, उसके अंदर ना तो मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट होता है और ना ही स्पाइनल कॉर्ड का इन्वॉल्वमेंट होता है, उसको बोलेंगे अपन ओकल्टा। नेक्स्ट बात करते हैं सिस्टिका। सिस्टिका में दो पार्ट है। सिस्ट का मतलब क्या हो गया, एक आउट पाउचिंग का फॉर्मेशन हो गया। दो पार्ट है, एक है मेनिंजोसील, दूसरा है माइलो मेनिंजोसील। मेनिंजोसील का मतलब सिंपल आप याद रखें कि किसका इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, केवल मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है और सीएसएफ फिल हो रहा है, मतलब न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट एब्सेंट होंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं माइलो मेनिंजोसील। माइलो मेनिंजोसील के अंदर क्या हो रहा है, यहां पर देखिए माइलोमेनिंजोसील के अंदर क्या हो रहा है, मेनिंजेस और स्पाइनल कॉर्ड दोनों का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है और इसके कारण कोई न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट भी हमें देखने को मिल सकता है। वो डिपेंड करेगा कि यहां पर इन्वॉल्वमेंट कौन सी नर्व का हो रहा है, ठीक है। तो आपको टाइप समझ में आ गई। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट के बाद में हमने आपको बताया इसके साइन सिम्टम्स, क्योंकि पैरालिसिस हो सकता है, लोअर पार्ट है ना, तो जितने भी जो लोअर एक्सट्रीमिटीज है वहां पर हमें पैरालिसिस, जॉइंट डिफॉर्मिटी, बोवल और ब्लेडर मूवमेंट के अंदर एबनॉर्मलिटी देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं। डायग्नोसिस के लिए अल्फा फीटोप्रोटीन लेवल रेस्पॉन्सिबल होता है। तो जब बेबी क्या होता है इंट्रायूटेराइन लाइफ में, मतलब 15 टू 18 वीक पर होता है, तो अब हम उस टाइम में चेक करते हैं maternal serum alpha fetoprotein, maximum level होता है 2.5 मल्टीपल ऑफ मीडियन। अगर इससे ज्यादा लेवल हमें देखने को मिल रहा है तो इंडिकेट करता है कि यहाँ पर Neural Tube Defect होने के चांसेस हैं। 85% रिस्क फैक्टर इंक्रीज हो जाता है Neural Tube Defect का। समझ में आ गया। इसके अलावा अपन फिजिकल असेसमेंट के द्वारा भी अपन चेक कर सकते हैं। इसके बाद मैंने आपको बताया कि इसके अंदर जो मैनेजमेंट अपन करेंगे, सर्जरी परफॉर्म करते हैं, अगर सीएसएफ लीकेज हो रहा है विद इन 24 our करते हैं, अगर सीएसएफ लीकेज नहीं हो रहा तो विद इन 48 our अपन क्या करते हैं, सर्जरी परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट इसके बाद मैंने आपको बताया इसके अंदर नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी। नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी में ध्यान रखना, पोजीशन सबसे पहले अपने को बेबी को प्रोवाइड करनी है, तो prone position is the first priority and second priority is the lateral position, ठीक है।
Most common site of spina bifida is the lumbosacral region, ठीक है। Lumbosacral region is the most common site of spina bifida, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि इसके नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी पोजीशन हो गई, उसके बाद में अपने को जो सैक है उसकी केयर करनी होती है। पोजीशन क्यों देते हैं? ताकि सैक के ऊपर कोई टेंशन या उसके ऊपर प्रेशर ना हो। प्रेशर या टेंशन आएगा तो क्या होगा, स्किन क्रैक्ट होगी, सीएसएफ लीकेज होगा और कॉम्प्लिकेशन इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं सेक की अपन केयर कैसे करेंगे। रूटीनली केयर करेंगे उसकी, क्या कि उसको एक मॉइस्ट नॉन अडहेरेंट एक कवर के द्वारा उसको कवर करके रखेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ एंटीसेप्टिक टेक्निक्स का यूज करेंगे। कई बार आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि स्टेराइल टेक्निक यूज में लेंगे या एंटीसेप्टिक टेक्निक यूज में लेंगे, तो यहाँ पर एंटीसेप्टिक टेक्निक्स हमें यूज में लेना है। रेगुलरली अपन एंटीबायोटिक प्रोवाइड करवाते हैं और इसी के साथ साथ कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखेंगे डायपर्स। ये क्वेश्चन आया हुआ है, डायपर कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखेंगे क्योंकि डायपर अगर बेबी को अपन पहनाते हैं तो वो क्या होगा, कंटिन्यूअस मॉइस्ट रहेगा, जिसके कारण स्किन क्रैक हो सकते हैं, इन्फेक्शन के चांसेस हो सकते हैं। और रेगुलरली अपन सैक को क्या करते हैं, असेस करते रहेंगे किसी भी इन्फेक्शन के लिए, क्योंकि वहां पर जैसे इन्फेक्शन होगा बेबी का फर्स्ट सिम्टम्स क्या देखने मिलेगा हमें, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। जेनेटिक कॉजेज हो गया ना कि जैसे क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी हो सकती है, ठीक है। अब इसके साथ साथ मैं आपको एक डायग्राम बताता हूं, क्योंकि कई बार आपको डायग्राम के द्वारा क्वेश्चन पूछ लेता है। तो देखिए फर्स्ट सिंपल है, यहां पर क्या है, ये है Spina Bifida Occulta. क्या है, Spina Bifida Occulta, ठीक है। अब इसके अंदर आपको टफ्ट ऑफ हेयर भी दिखाई देंगे। Spina Bifida Occulta में जो सेक जो बना हुआ है वहां पर बालों का गुच्छा भी दिखाई देगा, ठीक है। फिजिकल असेसमेंट में आपको दो चीज ध्यान रखनी है, बालों का गुच्छा भी हमें दिखाई देगा, ठीक है। तो ये है Spina Bifida Occulta. नेक्स्ट बात करते हैं सिस्टिका के अंदर दो टाइप, मेनिंजोसील और माइलोमेनिंजोसील। तो देखिए मेनिंजोसील जो होता है उसके अंदर क्या होता है, सिर्फ मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट होता है। मेनिंजोसील में क्या होगा, केवल मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट होता है। अब मेनिंजेस जो है मैंने आपको यहाँ पे ग्रीन कलर से बता रखी है, सॉरी ब्लू कलर से, और स्पाइनल कॉर्ड जो रहती है वो इंटैक्ट रहती है। तो ऐसे आपको क्वेश्चन देके पूछ सकता है, ठीक है। Next is myelomeningocele. Myelomeningocele में क्या होगा, स्पाइनल कॉर्ड भी इन्वॉल्व होगी और मेनिंजेस भी इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड और मेनिंजेस दोनों क्या होती हैं, इन्वॉल्व होती हैं। तो ये तो आपके सामने मेनिंजोसील।
और ये है माइलो मेनिंजोसील। तो ऐसे भी आपको डायग्राम देके पूछ सकता है, ठीक है, समझ में आएगा सभी को। यहां पर देखना जो ओकल्टा है ये सिम्टम्स देखने को मिलता है फिजिकल असेसमेंट में, टफ्ट ऑफ हेयर, ये मैंने आपको एक बताया नहीं था, ध्यान रखना। टफ्ट ऑफ हेयर्स मतलब बालों का गुच्छा दिखाई देगा अपने को, लंबोसेक्रल रीजन के ऊपर एक बालों का गुच्छा दिखाई देता है, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो उसका। बालों गुच्छा में दिखाई देता है टफ्ट ऑफ हेयर जिसे बोलते हैं, ये होता है Spina Bifida Occulta के अंदर, और सिस्टिका में मेनिंजोसिल और माइलो मेनिंजोसिल। समझ में आ गया, कंप्लीट टॉपिक आपका हो गया है, हर एक चीज आपको डिटेल से बता दिया हूं मैं। अगर इससे आपको क्वेश्चन आता है तो आप इसका I hope की गलत अटेम्प्ट नहीं करोगे, ठीक है। तो कंप्लीट हो गया आपका ये टॉपिक। नेक्स्ट क्लास जो होगी वो मेरी 4 बजे होगी, जैसे अपन obg का एक टॉपिक पढ़ेंगे और रेगुलर आपकी क्लास होगी। कल का संडे, कल तो क्लासें ऑफ रहेंगी, फिर मंडे को क्लास होगी। अभी आज 2 क्लास और होना बाकी है, एक मेरी होगी 4 बजे और एक विक्रम सर की होगी 8 बजे। तो अभी मैंने आपको टाइम टेबल बता दिया है आज का, तो सारे बच्चे आप लाइव रहना और एक बार प्लीज आप वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। और 1 मिनट का टाइम निकाल के शेयर कर दिया करो, आप पढ़ाई से थोड़ा बहुत तो टाइम निकाल लिया करो, 1 मिनट का हमारे लिए भी, और वीडियो को शेयर कर दिया करो अपने सोशल साइट्स पे, ठीक है। नहीं, वीडियो डिलीट नहीं होगा, सारे वीडियो जितने वीडियो हमने स्टार्ट अब तक अपलोड किए हैं वो सारे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। कई अगर जैसे आप सिस्टमेटिक स्टडी करना चाहो तो प्लेलिस्ट के अंदर आप एक एक क्लासेस को आप देखना शुरू कर दो, ठीक है। और NHM के लिए टेस्ट सीरीज बता रहा हूँ आपको, जो हमारी वेबसाइट अवेलेबल है आपके लिए rjcareerpoint.com, वहां पर आप NHM की टेस्ट सीरीज अभी अवेलेबल है, बाकी टेस्ट सीरीज तो सारी अवेलेबल है, तो आप कोई सी भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आपके लिए देखिए मैनेजमेंट मैंने आपको बता दिया ना, उसके अंदर सर्जरी परफॉर्म करते हैं अपन, ठीक है। टॉपिक क्या होगा आज का, टॉपिक बताता हूं मैं आपको, ऑब्स्टेट्रिकल मेडिकेशंस। ऑब्स्टेट्रिकल मेडिकेशंस कि obg के अंदर अपन कौन कौन सी मेडिसिन काम में लेते हैं, ठीक है, वो अपन पढ़ेंगे ऑब्स्टेट्रिकल मेडिकेशन, ठीक है। 4 बजे क्लास होगी, तो सभी प्रेजेंट रहना आप लाइव क्लास के अंदर। प्लेलिस्ट वही मिलेगी सर, यूट्यूब में ही प्लेलिस्ट मिलेगी आपको, ठीक है। सर्जिकल मैनेजमेंट आपको बता दिया ना, उसके अंदर अपन सर्जरी परफॉर्म करते हैं। वैसे स्पेसिफिक सर्जिकल कोई मैनेजमेंट का वहां पर नाम नहीं दिया गया है, तो एक बार आप वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है friends. Thank you, wish you all the best. मिलते हैं 4 बजे।